Welcome students, clauses के इस पार्ट में हम आप लोगों के लिए वो क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो कि बोर्ड पैटर्न में आप लोगों के लिए लिए जा रहे हैं, और हम जिस trick से उन क्वेश्चंस को सीख रहे हैं कहीं ना कहीं उस trick की कहीं ना कहीं कमी की वजह से हमारे क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं। मैंने इस बारे में बहुत चिंतन किया, विचार किया, क्योंकि हम जो पढ़ रहे थे वो हम पढ़ रहे थे कि यहाँ पर नाउन दे देगा या यहाँ पर नाउन दे देगा या प्रोनाउन दे देगा, और यहाँ का जो नाउन या प्रोनाउन है उसको हमें who, which, whom, whose, that इनमें बदल कर लिख देना है। लेकिन मैंने देखा कुछ सालों से आपके जो बोर्ड एग्जाम हो रहे हैं उनमें ऐसा वो जानबूझ के या तो ऐसा क्वेश्चन दे रहा है कि स्टूडेंट यहाँ से प्रोनाउन को जो है इसमें रिलेटिव क्लोज में चेंज कर लेता है, रिलेटिव प्रोनाउन में, और उसको बढ़िया ये trick आ रही है तो थोड़ा क्वेश्चन घुमा देते हैं। क्वेश्चन घुमाने का मतलब क्या है, एक तो ये ऐसा सेंटेंस आता है जो हम सबको पता है, मैंने भी यही trick बताई हुई थी, जैसे the man, यहाँ पे संज्ञा दे दी और यहाँ इसका सर्वनाम यानी प्रोनाउन दे दिया, यानी यहाँ नाउन है ये प्रोनाउन है। तो हर वीडियो में सभी बहुत easy trick है, यही समझाते हैं कि भैया इसको इसमें बदल दो और पूरा सेंटेंस नाउन के पास लेके आ जाओ, यानी the man, और ये पूरा सेंटेंस यहाँ आ जाएगा, हु वाला, who stole, ठीक है, my watch, ऐसे लिख देना, और फिर बाद में ये शेष बचा वॉज कोट, ये इसके बाद लिख देना, ठीक है। पहले ये आ जाएगा कौन सा, the man who stole my watch, ये लिख दिया, फिर बाद में ये वॉज कोट लिख देंगे, ठीक है। संज्ञा का सर्वनाम है, वहां पर आप ये who which जो भी आया है ब्रैकेट में वो लगा दो। लेकिन दिक्कत कहाँ आई, जब ये सिस्टम फेल हो गया कई सारे सेंटेंस में। अब जब इसकी स्टडी की तो खूब सारे नेट पर और जो grammar की बुक्स हैं सबने बहुत लंबी लंबी इसकी परिभाषाएं, डेफिनेशन दी हुई है। रेस्ट्रिक्टिव होती है क्लोजेज, नॉन रेस्ट्रिक्टिव होती है, डिफाइनिंग होती है, नॉन डिफाइनिंग होती है, और उनको मैंने पढ़ा भी सही। और जब मैंने सोचा कि चलो इसका कोई निष्कर्ष निकाल लेते हैं, तो मैंने ये पाया कि आपको मैं उसके लिए चार पेज भरवा दूँ, दस पेज लिखवा दूँ, फिर भी आप घूम के वहीं आ जाएंगे जहाँ थे। क्यों? क्योंकि उसमें कहीं कोमा लगाना है, इस वाले में इसकी ज़्यादा व्याख्या नहीं हो रही, इसमें कोमा नहीं लगाना है, बात वहीं की वहीं आ रही है। अब स्टूडेंट तो इस मामले में उलझ गया। जो भी यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं या जो भी गुरुजी पढ़ा रहे हैं वो या तो ये trick बता के फ्री हो रहे हैं या फिर इतना लंबा लिखवा रहे हैं कि स्टूडेंट घूम के वहीं आ रहा है।
अब अगर हमें फुल मार्क्स लेकर आने हैं, grammar के भी मार्क्स लेने हैं, तो फिर ये चीज़ समझने की कोशिश करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंफर्म समझ लेंगे, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ तो आप भी कोशिश कर लेते हैं। आइए देखते हैं। The boy is standing there, he is my brother. अब हम इसमें क्या करते हैं, जो trick है, trick में हम करते हैं ये संज्ञा है, ध्यान से समझ लेना। The boy जैसे हमने यहाँ किया, ये संज्ञा है और ये इसका सर्वनाम है। सर्वनाम को हम हु में बदल देते हैं, ठीक है, और हम इस सेंटेंस को यहाँ पर लेके आते, ये हमारा सेंटेंस क्या होता, गलत हो जाता। यही हो रहा है जानबूझ के वो ऐसे सेंटेंस, या दो बात तो मैंने लिख दिया दो हज़ार बाईस दो हज़ार चौबीस में ऐसे सेंटेंस दे रहा है। अब इसका उपाय क्या है, ये गलत हो गया तो हर trick तो ये सही सिखा रहा है टीचर, फिर ये गलत हो गया, क्यों हो गया, इसको समझते हैं। बस यही चीज़ है, अगर आपने अभी समझ लिया तो हो सकता है आपकी ऐसा सेंटेंस सही चला जाए, क्योंकि ये क्लोजेज में ही नहीं, ये आपके सिंथेसिस में भी काम में आने जा रहा है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में। अगर ये यहाँ नहीं समझ में आया तो दो नंबर तो इसके जाएंगे और दो नंबर आपके सिंथेसिस के भी जाएंगे। तो यहाँ समझते हैं the boy is standing there, he is my brother. यहाँ पर आपको सेंटेंस समझना होगा। आप रूल एक तरफ कर दीजिए, आप सेंटेंस समझिए एक बार, ठीक है। सेंटेंस को समझिए, वो लड़का जो वहां खड़ा हुआ है मेरा भाई है। अब इसमें वो भाई है उसका, ठीक है, ये तो हो गया फिक्स, लेकिन वो उसको इंडिकेट किससे कर रहा है, यानी उसके बारे में इंफॉर्मेशन क्या दे रहा है, कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा है उसके बारे में, कौन है तुम्हारा भाई। अगर हम इसको आप देखिए, ये दो वाक्यों में दिया हुआ है, अगर हम इसको एक वाक्य में भी बनाते तो क्या बनाते, my brother is standing there, मेरा भाई वहां खड़ा हुआ है। अपने आप देख लीजिए आप क्या बनाते हम, यहाँ देखिए इस जगह my brother आपका भाई, इसने घुमा के कहा है, लेकिन हम कैसे बनाते, my brother, ये लड़का और हटा देते, ब्रदर है तो वैसे ही लड़का ही है तभी तो ब्रदर है, नहीं तो सिस्टर होता। तो my brother is standing there, यानी कि इसमें इंडिकेट क्या चीज कर रहे हैं, वो वहां खड़ा हुआ है, यानी ये चीज मेन हो गई। आप किसी का ध्यान आकर्षित कर रहे हैं तो आप क्या कहेंगे, वो लड़का वहां खड़ा हुआ है, इसलिए इसमें ये जो ही है ये हु हो के यहाँ नहीं आएगा, ये यहीं पर फिक्स होगा इस जगह, the boy who is standing there, और ये ही हटेगा यहाँ से, is my brother, ये बनेगा ये।
The boy who is standing there, अब यही का यही फिक्स हो गया, ये ये ही हु में चेंज हो के नहीं आया। क्यों नहीं आया? लड़का कौन, प्रश्न कीजिए कौन लड़का जो वहां खड़ा हुआ है, who is standing there is my brother. ठीक है, अब ये सही हो गया अपना वाक्य। आगे बढ़े, He was born in the caste of bangle makers, he has seen nothing but bangles. ये आपके Lost spring से लिया, grammar का सेंटेंस बना दिया इसने, दो हज़ार बाईस में इसको दे दिया। अब हम क्या करते हैं, ही है, इस ही को हु में बदल देते और इसी पूरे सेंटेंस को उठाकर यहाँ पर ले आते जो हमने ट्रिक में बताया, लेकिन ये गलत हो जाता। तो फिर क्या करना, इसको नहीं लाना, सेंटेंस को देखो आप एक बार। He was born in the caste of bangle makers, वो चूड़ी बनाने वालों की जाति में पैदा हुआ। He has seen nothing but bangles, उसने चूड़ियों के अलावा कुछ नहीं देखा। किसने? जो कि कौन पैदा हुआ, देखिए ही ही कौन, जो चूड़ी बनाने वालों, ये तो बाद की बात है, उसने चूड़ियों के अलावा कुछ नहीं देखा। लेकिन ही वह कौन, प्रश्न कीजिए कौन, ही हु, जो कि यहाँ हु का मतलब क्या था, जो चूड़ी बनाने वालों की जाति में पैदा हुआ। फिर इस ही को हटा देंगे, इस ही को हटा देंगे, यहां से बनेगा he who was born in the caste of bangle makers, और यहां लिखेंगे has seen nothing but bangles. आगे बढ़े, the boy was awarded, he top the class. अब यहां पर the boy हम क्या बनाएंगे यहां पर, the boy who top the class was awarded, अपने आप बन रहा है the boy who was awarded, जिसको इनाम दिया गया, ही टॉप the class. मुख्य चीज क्या है, मुख्य चीज क्या है, the boy who top the class, जिसने टॉप की, वाज अवार्डेड, यानी the boy अपने आप who top the class, वो मेन सेंटेंस पकड़िए जो उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है। The boy who top the class, who top the class, जिसने who top the class लिखा, लड़का कौन लड़का, जिसने क्लास टॉप की। अब उसको इनाम दिया या नहीं दिया इससे फर्क नहीं पड़ रहा, आप दो या मत दो, उसने क्लास टॉप की है, मेन चीज ये हो गई। आगे बढ़े, the student makes best career, वो विद्यार्थी अच्छा करियर बनाता है वह जो कठिन परिश्रम करता है। अब वह विद्यार्थी जो देखिए यहां पर the student makes best career, अच्छा कैरियर कौन बनाएगा? जो अच्छी पढ़ाई करेगा, मेहनत करेगा, यानी the student के साथ क्या लगाएंगे? The student का हमने the student लिख दिया। विद्यार्थी कौन विद्यार्थी बनाएगा? जो कठिन मेहनत करेगा। सेंटेंस पकड़िए, who works hard, जो कठिन मेहनत करता है, ठीक है। और फिर हम लिखेंगे मैक्स बाद में, मैक्स पूरा वाक्य, मैक्स बेस्ट कैरियर फिर बाद में लिखेंगे, ठीक है। आगे बढ़े, Manisha taught English, she was a good teacher, दो हज़ार चौबीस में आया हुआ। मनीषा, अब हम यहाँ पर देखते हैं टोट इंग्लिश सी, अब ट्रिक से कैसे बनाते हैं, मनीषा सी को चेंज कर देते हूँ मैं, was a good teacher, Manisha was a good teacher, Manisha अच्छी टीचर थी। मेन चीज हमने कहां पर छोड़ दी, मनीषा, कौन मनीषा? जो इंग्लिश पढ़ाती थी, ये यहीं टच हो जाएगा। कौन से क्वेश्चन कीजिए, मनीषा, कौन Manisha? Manisha who taught English, जो इंग्लिश पढ़ाती थी, ये हटा दीजिए सी वाला, Manisha who taught English was a good teacher. आगे बढ़े, the girl is sitting on the chair, she is my sister. लड़की जो कुर्सी पर बैठी हुई है मेरी बहन है। लड़की अभी मैंने बताया यहाँ पर ब्रदर वाला, my brother is standing there, वहां खड़ा हुआ है, तो my sister is sitting on the chair, अपने आप बन रहा है। तो मेन चीज क्या है जो बता रही है आपकी बहन के बारे में, आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रही है, वो क्या है? ये लड़की, कौन लड़की? जो आपकी बहन है, वो कहाँ बैठी हुई है? कुर्सी पर। तो किसी को आप कैसे बताओगे? The girl who is sitting there, who is sitting on the chair, लड़की, कौन लड़की? जो कुर्सी पे बैठी हुई है ना, is my sister, ये बनेगा, ठीक है। इसको एक साथ मिला देना आप, is my sister. आगे बढ़े, the person remains a student, he has deep knowledge. व्यक्ति, वो व्यक्ति हमेशा जो, यहाँ ध्यान से समझना सेंटेंस का बने, व्यक्ति विद्यार्थी बना रहता है, वह डीप नॉलेज रखता है। यानी कि अब इसको कैसे बनाएं, the person व्यक्ति, हु यहां लगा के देखो, who remains a student, जो हमेशा एक विद्यार्थी बना रहता है, यानी हमेशा सीखता रहता है, उसी के पास में ज्यादा गहरी नॉलेज होती है। सेंटेंस का सेंस ही तभी निकलता है। The person who remains a student has deep knowledge, यानी ये ही है, ये हु में नहीं चेंज होगा, हु यही फिक्स हो जाएगा। You should guide the students, तुम्हें विद्यार्थियों को गाइड करना चाहिए। हु किसे, किनको, the students are intelligent, वो जो इंटेलिजेंट हो, बुद्धिमान हो, यानी ये the students है, ये यहाँ पर हु में चेंज हो जाएगा, who are intelligent. आगे बढ़े, the person will know about it, he read science. अब ध्यान से समझना, व्यक्ति इसके बारे में जानेगा। कौन जानेगा? कौन सा व्यक्ति, कौन जानेगा इसके बारे में? ही रीड साइंस, जो वह साइंस पढ़ता है। अब इसको ही को चेंज कीजिए आप हु में, the person who read science, यहां पर लिखेंगे the person, व्यक्ति, कौन व्यक्ति इसे जानेगा? Who read science, who read science, ठीक है, will know about it. अब इस ही को हटा देते, यहां पर हटा देते, विल बाद वाला लिख देंगे, यानी ये तो ट्रिक वाले की तरह ही हो जाएगा। Will know about it. The person, कौन पर्सन? Who read science, जो साइंस पढ़ता है, will know about it, वो इसके बारे में जानेगा। तो कुल मिलाकर अब आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए कि ये हु किसी में तो वहां से उठाकर लाया, किसी में इसी सेंटेंस में अंदर हु लगा दिया। अब आपको दिक्कत नहीं आएगी और एग्जाम तक ऐसे हम कई सारे वाक्य आपको करवा देंगे, ताकि आपको अब ये इधर वाला उधर वाला बीच वाला कहाँ से ले कहाँ से नहीं ले, कंफ्यूजन ये नहीं होगा। नियम कितने भी बना लें, लेकिन जो चीज़ हम समझ के करते हैं वो सबसे बेस्ट होती है। और practice makes a man perfect, practice से तो हर व्यक्ति परफेक्ट हो जाता है। ऐसे ही वीडियोज के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को भी लाइक शेयर कीजिए। Thank you.